हलो स्टुडेंट्स वालकम बेक तु माई यूट्यूब चैनल चैनल चैनलिक सर्समां स्वेनिया आज हम डिस्कस करेंगे आपका उज्राथ बोर में जो सिलेबस 30% कट हुआ है उसके बारे में तो आज आपके लिए उस खबरी है सभी स्टुटन्ट कुस हो गए होंगे कि उन प्रिपरेशन करने में यह बहुत होने वारा है तो अच्छे से ध्यान दीजिए कस्टुएर्स ताकि आपको इसली समझ में आजाए कि कौन से टॉपिक आपके नहीं आने वारे है तो चलिए टेक्स्ट्बूक और पैंसल ले ले लिजिए और जो भी आपका डेले पोर्शन है ठीक है उसे कट कर दीजिए अभी ये लिए ठीक है तो चलिए स्काट करते हैं तो सी कि फ्राउं लब फर्स चैप्टर को जाए तेटीज रिल नंबर्स तो ये नंबर्स में आपकी कौन-कौन से टॉपिक बेलिट हुय है ठीक है कौन-कौन से टॉपिक को हटा दिया गया है तो उसकी बार एंग बात करते हों तो सी फर्स्र ऑफ पर एक्जामपल, टेक्स्च्च्च्च्चुल जो एक्जामपल होते हैं आपके थे फर्स एक्जामपल, टापिक 1.2, यूउपलिप्स डिवीजन यह पुरा टॉपिक घड़ा किया है यूपलिट्स दिविसन है हाँ तो इसके रिएटेट्ट चोपी क्वेशन से आपके एक्सम में आएंगे ठीक है नाव एक्सराइस 1.1, इन एक्सराइस 1.1, क्वेशन नमबर 2, 2 क्वेशन नमबर 5 यह एक्सराइस 1.2, क्वेशन नमबर 5, 2, 7, 5, 6, 7, एक्सराइस 1.2, क्वेशन नमबर 5, 2, 7, 5, 6, 7, एक्सराइस 1.4, थेर्म 1.3 एक्सराइस 1.4, एक्सम में नमबर 5, 6, 7, 6, एक्सम में नमबर 5, 6, 8, 6, 7, 9, 10, 11, एक्सराइज 1.3 एंद फियरव 1.5 एंद 1.6 ठीक है? तो आपका चेक्टर वान है रियल अबर्स इसमें से इतने टॉपिक्स को डिलेट कर दिया हुआ है तो ये टॉपिक्स की डिलेटेट शूपिस्टन से है और ये एक्सराइज जैसे कि एक्सराइज 1.1 का टुषिन 2 पुषिन 5 है तो उसकी पुषिन आपकी बड़ एक्सम रहुँगे ये टॉपिक्स की डिलेटेट को इंद पुषिन आपके और एक्सम में हुँगा नहीं तो इसके अलावा का जो बावी टॉपिक्स है वो आपको करने है एक्सम के लिए ठीक है तो ये था चैप्टर 1 के लिए धुषिन आपकी 2, that is polynomial, chapter 2, that is polynomial, chapter 2, polynomials, तो देखिए, polynomials ने से कौन से टॉपिक को निकाल दिया है, तो आपका जो टॉपिक 2.4 है, that is division algorithm, for polynomials, तो division algorithm को निकाल दिया है, तेखिए, और इसके रिलेटेट जोपिक विशन होंगे, वोगी उसमें आएंगे, none, example, जो textual example होते हैं, उसमें, example 6, 7, 8, and 9, and then exercise 2.3, वो प्रड़ा दिया है, जो भी exercise 2.3 है, वो आखी निकल गए है, तो यह जो portion है, वो आपका chapter 2 का portion है, ठीक है, और अगर आपको समझ में नहीं आ रहा है, तो आपकी टेक्स की जो index है, उसमें ही आपको topics दिये हुए हो, और यह आपकी जो textual example होते हैं, उसकी बात होते हैं, ठीक है, और yes means आपकी exercise, यह पूरी exercise को निकाल दिया है, now chapter 3 की बात करते है, chapter 3, linear equations in two variables, so this is developed in chapter 3, आपका जो पूरा 3.4 topic है, 3.4.3, cross multiplication है तर, वो topic को अड़ा दिया है, example 14, 15 and 16, उसको अड़ा दिया है, then exercise 3.5 में, question 1 and 2 को अड़ा किया है, example 17, 18, 19, and in exercise 3.6, question 1 and question 2, question 1 and question 2 को निकाल दिया है, और in exercise 3.5, question 1 and 2, C, in exercise 3.5, आपकी cross multiplication के related word problems भी है, but वो word problems आपको करने पड़े देखियो, क्योंकि word problems में आपको ऐसा नहीं थमपा होता है, कि ये cross multiplication matter से करो या alienation matter से करो, तो वो exercise 3 word problems आपकी exam में आ सकते हैं, आपको alienation से भी solve करने पड़े थी है, तो आपको alienation और substitution matter अच्छे से करने हैं, और क्कोंसे में भड़ा है है, chapter 3 में से cross multiplication matter, और उसके related point equations दाएंगे, and exercise 3.6, ठीक है students, तो ये हुआ आपका chapter 3 का, deliberate portion, ना बार करते हैं, chapter 4, quadratic equation, quadratic equation, इन quadratic equation आपका जो topic 4.4 है, completing this square matter, वो पूरे topic को अड़ा लिया हुआ है, and इसके related example है, and question इसे भी निकाह दिया है, 7, 8, 9, example, 11 and 12, then exercise 4.3 की बार बढ़िया हुआ है, तो उसमें question number 1, and question 9 to 11 भी लिट कर दिया हुआ है, तो ये जो आपका इतना जो portion है, वो आपके exam में आएगा, मैं कौन सा completing this square matter को निकाह दिया है, उसके related to exam was वो, and exercise 4.3 का, question number 1, and question number 9 to 11, तो ये बात हुआ chapter 4 की, now बात करते है, chapter 5, अलिफमेडिक आपरीशन, तो उसमें, in exercise 5.1, question number 4 is not there, तीके, उसमें जो question number 4 है, वो आपका निकाल दिया हुआ है, example की बात करेंगे, example 9 and 10, then, in exercise 5.2, question 16 to 20, is not there, exercise 5.3 के, question 13 to 20, is not there, exercise 5.3 के, question 13 to 20, is not there, तीके, exercise 5.3 के, question 13 to question 20, पी आपकी exam में नहीं होंगे, जो की word problems थे, related to argument preparation, तो आपका chapter 5 में, exercise 5.1 का, push number 4, exam 9 and 10, in exercise 5.2, push number 16 to push number 20, exam 12, 15 and 16, or in exercise 5.3, ती, question no. 13 to' question no. 20, is not there in your, vocal exam theory of us here, now our 5th chapter 60, that is triangle, part two, In chapter 6, theorem 6.1, 6.2 is not that, then, example 1, 2 and 3, 3, उसके बाद अगर exercise 6.2 की बाद करें, तो हैं exercise 6.2, question 3 to 10, is the linear part, then, theorem 6.3, 6.4, 6.5 is not that, example की बाद करें तो हम, 4, 6, 8, 9 is not that, then, in exercise 6.3, question 3 to 14, 15 and 16 is not that, in exercise 6.4, question 2 to 7, and question 9 is not that, then, theorem 6.7, 6.8 and 6.9 is not that, example 10, 12, 13, 14, topic 6.5, that is, area of similar triangles, in exercise 6.5, question 1, 2, question 16 is not that, तो यह चेप्टर में से आपका बहुत सारा पूर्शन निकल जुका है, तो यह आप के लिए बहुत बाहुत होने तो यह काफी सारे पूर्शन निकल जुका है, तो यह चेप्टर में थे, और यह चेप्टर सबसे, लानी चेप्टर में है, तो सी, आपके के लिए 6.1, 6.2, 6.3, 6.4, 6.5, 6.7, 6.8 and 6.9 को हटा दिया है, टान, एक्सरसाइब आप एक्सराइब 6.1 में के क्विशन 3-10, एक्सराइब 6.3 की बात करे हैं, तो क्विशन 3-16, एक्सराइब 6.4 में क्विशन 2 विशन 7 और कूरा टॉपिशन 6.5 को निकाल दिया है, ठीक है, तो इसके रिलेटल को प्विशन सापकी बोड एक्जम में आएंगे नहीं और हम चुम बात करें किसकी बात कर रहे हैं जिराद बोड एक्जाम की ठीक है ना चेक्रिस सब्सक्राइब बात करते हैं थर्डिस पॉर्डिक चुमांटरी तो इक चास्पे प्र बात कर रहे हैं थर्डिस सुमड़। तो इन च Pourquoi्र छेक्र रहें वे-ध क्ग्रम्ट प्र ज़र्ड खेंड कर रहेता हैं? which is 8, 9 and 10 is not there 7.4 topic area of triangle और उसके रिलेटेट शुपूरी आपकी exercise है 7.3 उसे पनीका लिया है and example 11 to 15 is also not there ठीके तो ये था आपका chapter 7 का इसापी नाव बार पर्टे चेटर इसापी इसापी नाव क्डकर अटाला इसापी नापका लापकी In exercise 8.2, equation 3 is not there. In exercise 8.3, equation 2, 4 and 6. Example 10, 12 to 15, is illegal part. Then, exercise 8.4 की हम बात कराएं, तो ये बात हुई आपकी चेप्टर 8, तो ये बात हुई आपकी चेप्टर 8, तो ये चेप्टर 7 ए चेप्टर 8, तो ये चूप पूर्शन हम कान सा पूर्शन है? तो ये आपकी चेप्ट की सोचो, तो ये चेप्ट की चेकी ऐ हैं, तो ये बात के चेप्टर 9, गपकी आपकी चेप्टर 9, गपते दिच्टर 9, पूर्शन होन bbe जोस्तिक्स कर लिघय्यूद wise दिन स्वक्तिक्पड़िका mujeres इनरे 6 hmm विए 7瞬 देए सिंधने फसले कि अ से झाल सुल है कि अर्था ठीक्प़डर यह इपन्ट 2 सिक्पूनिकाज्यू है या रहा है, that means in exercise 9.1, only 5 questions are there, that is question number 1 to question number 5, and example 4 to 7, उसे भी निकाल दिया है, ठीक है, बाग का chapter 9, अर्मूस हमें सिकाल करें, तो पूरा 50% जो बूर्शन है, उसे निकाल दिया है, then chapter 10, circle, in chapter 10, theorem 10.1 and 10.2, example 1, 2, 3, then in exercise 10.2, question number 4, 5, and question number 8, 2, 2, 1, इतने questions को हड़ा दिया है, only 2 exercise are there, 10.1 and 10.2, all exercise 10.2, question number 4, 5, and 8, 2, 12 को हड़ा दिया है, ठीक है, यह यह आप था, quiz chapter 10 के related, related portion, now बाद पाचा है, यह बाद की, that is instruction, तो, in construction chapter, example 1 and 2 is not there, or in exercise 11.1, question 227, only 2 exercise are there, exercise 11.1 and exercise 11.2, question 227 को निचाल दिया है, और in exercise 11.2, question 6 and question 7 को निचाल दिया है, topic अब का जो हमें 11.2, division of line segment, यह बाद है, यह बाद हमें टॉपिक को, और यह टॉपिक की related शाल के exercise 11.1 भी questions है, वो questions को भी हड़ा दिया है, ठीक है, तो यह जो topic की related questions है, वो आपकी exam मैंगे, नहीं, ना, chapter 12 को बाद करते है, यह यह बाद दिया, बाद वालो बाद करता है, यहुआएखएभवब मैंगें, यह जो अदो के राद करते हैं, यह बाद करता है, Ш服 मैंगे, पूता है, यह हूआएँ़जजब बाद क्याले है, यह बाद नहीं पुआएबदे क्या है, बाद하세요, रहाद है, यह हमें पुआएगपगक्यों को च्टेटर 12, फ्रम एक्सराइस 12.1, विशिन 4 कुनि कराया, एक्सराइस 3, एक्सराइस 12.2, विशिन 7 विशिन 13, एक्सराइस 12.4, एक्सराइस 12.3, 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 एक्सराइस 12.3 एक्सरसाइस बार पॉइंट नी में कुईशिन 1 तो कुईशिन 16 इतना च्वापका पॉर्शन है वो रिडियूस करते गिया है ठीक है ये वाजय पार्ट को निखाज गिया है ना चेप्रे 13 भी बार करते है एगिया एट वॉल्यूम इतना चेप्राणिघ करते है ना चेप्र वाणन है एक्साम्पल 7 तो एक्साम्पल 11 एक्साम्पल 13.3 टॉपिक 13.5 ताइस प्रस्टम और उसके लेके शेक्साइज है 13.4 तो वो पूरी निकल रही है और एक्साम्पल प्रबायार 13.14 ठीक है तो यह जो चेप्टर करें उसमें से दो कॉपिक्स को निकाला है एक तो कन्वर्शन आप सॉलिट फ्रम बान शेप को आना कर और उसके लेके शेक्साइज है आपकी 13.3 उसको पूरा निकल दिया है और टॉबिब 13.5 फ्रस्टम आउफ पूर और उसके लेके शुरू एक्सरसाइज है 13.4 तो उसमें से भी आपकी कोई भी प्रेशन आएंगे नज्ट तो यह बात की चेक्टर 13 इरिया एंग वाल्यू की नाव बात पते चेक्टर 14 स्टेटिस्टिक्स इन चेक्टर 14 स्टेडिस्ट्सिक्ट आपका अच्छो तोकित 14.5 है ग्राफिकल रिप्रेसंटिशिन और उसके रिलेटिट शाप के इंफिल साइज एक्सरसाइस 14.4 है वो पूरे डिलेल करती है एड एक्सामपल नमबर 9 तो चैप्टर 4 मिसे आपका एक टॉपिक कट किया है तोपिक 14.5 जो आपको मिलियर बिलेटिट ग्राफ थे वो पूरा टॉपिक आए करने में आपके एक्साम में और फिर एक्सरसाइस 14.4 एक्सामपल नमबर 9 में बिलियर पूरीस द्राइन एक्साम परबस ठीक है तो वो आपको प्रिपेर करना है तो आपका जो टॉपिक 14.5 है वो नहीं होगा एड लास्ट चैप्टर की बात करेंगा तो वो पूरे पूरा चैप्टर आपकी एक्साम में आएगा उसमें कोई भी पॉर्षन या कोई भी टॉपिक कर नहीं हुआ है तो वो चैप्टर आपको पूरा एक्साम के लिए करना पड़ेगा तो आज जो हमने बात की वो बात की आपका चैप्टर कोई पूर्षन बोर्ड एक्साम के परपस से उसके बारे है बड़ अगर आपके पास क्या एक ठीक है तो आपको पूरे पूरे टॉपिक एक बार अच्छे से पढ़ लेने है क्योंकि कभी भी स्टुडेंट्स बढ़ा हुआ अव्यर्थ नहीं जाता है और आपको को टॉपिक के बारे में आईडिया भी आईगा ठीक है बड़ अगर आपको इस्टुडेंट हो तो आप सबसे जादा फूकस किसपे परोगे जो आपके टॉपिक से एक्जम में आने वाले है उस पर टॉपिक को वो टॉपिक में फूकस करोगे ठीक है तो आए होंसो कि आर्चों मैंने आपको इंफोर्मेशन दी है वो आपको बहुत ही यूजबूड होगी आपके एक्जम की प्रिपरेशन करने के लिए ठीक है तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना ना बुले और अगर आपने चैनल को सबस्क्राब नि करते हैं उसके बाद हम एक्सटाक्टिशन की प्रेक्टिस करेंगे और उसके रिलेटेट वीडियोस की मैं आपको पीच दारा होगा ठीक है तो मिलते है नेक्स्ट वीडियो में थैंक्यू स्टूडांट्स